नमस्ते फ्रेंड्स, मैं प्रियंका, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ baigan ka bharta, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ आज मैं आपको ये रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आप आसानी से इसे घर पर बनाते हैं तो आपके घर में सभी आपकी तारीफ़ें की पुल बांधेंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग होता है इसका स्वाद। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ले लिया है आधा किलो बैगन, जिसे मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया और उसके बाद हम इसे इस तरीके से बीच से कट लगा लेंगे चाकू की सहायता से। और इससे बहाने हम चेक भी कर सकते हैं अपने बैगन को कि अंदर से कोई बैगन ख़राब तो नहीं है। उसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च और लहसुन, जो हमने कट लगाया ना, बस उसे भी आपको ऐड करनी है हरी मिर्च और लहसुन को, ताकि जो अच्छे से बैगन में ना लहसुन और मिर्च की भी सौंधी सौंधी फ्लेवर आ जाए। इससे बहुत अच्छी टेस्ट आती है। तो आप जब भी बनाएं इसी तरीके से मिर्च और लहसुन को ज़रूर से ऐड करिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आप हमारे इस रेसिपी को कौन से शहर से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ना। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप कौन से शहर या स्टेट से देख रहे हैं। मैं आपके लिए ये रेसिपी जो है छत्तीसगढ़ से बना रही हूँ, तो आप भी ज़रूर बताइएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम अपने सारे बैगनों पे लहसुन मिर्ची ऐड कर दिए हैं कुछ इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इस पे डालेंगे सरसों का तेल, जो कि ये कच्चा सरसों का तेल है, मैंने गरम वगैरह कुछ भी नहीं किया है। बस आपको इस तरीके से ऊपर से अंदर तक डालते हुए ऊपर में अच्छे से एक लेयर लगा लेनी है सरसों तेल की। तो इसी तरीके से आप भी जब भी बनाएं तो लगाइएगा ज़रूर, सरसों तेल से बहुत अच्छी टेस्ट आती है। ये देखिए, इसके अंदर तक अच्छे से सरसों तेल जाना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, गैस पे एक जाली रख लेंगे और उसके ऊपर बैगन रखते हुए हम उसे अलटते पलटते अच्छे से भून लेंगे। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, बैगन पे, क्योंकि कई बार क्या होती है ना, जल जाती है, है ना। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम जो है कभी मीडियम कभी हाई ऐसा कर करके आपको यहाँ पर बैगन जो है भून कर दिखा रही हूँ। ये देखिए, बहुत अच्छे से बैगन की जो हम भरते बनाते हैं ना, तो पूरे घर में इसकी इतनी अच्छी खुशबू फैलने लगती है, पड़ोसियों को भी पता चल जाता है कि आज हमारे यहाँ baigan ka bharta बना है, क्योंकि बहुत अच्छी खुशबू आती है सौंधी सौंधी सी। और ये देखिए, बैगन को इस तरीके से भी चारों साइड से अच्छे से पका लेना है, अच्छे से भून लेना है। सॉफ्ट भी हो जाते हैं बैगन भूनते भूनते। अब हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे इसे, है ना। इसी तरीके से हम अपने बाकी बचे हुए बैगनों को भी भून लेंगे। दो बार करके बैगन यहाँ पे भून रही हूँ दोस्तों। पहले मैंने दो बैगन भूना, उसके बाद मैं दो बैगन यहाँ पे और भून ली हूँ। ये देखिए, सभी बैगन हमारे यहाँ पर भून करके एकदम मस्त तैयार हो चुके हैं।
ये देखिए, उसे भी हम निकाल लेते हैं प्लेट पे। अब हम ऐड करेंगे टमाटर दो और साथ ही हम इसमें दो प्याज। प्याज को बिल्कुल भी ना छीले फ्रेंड्स, सभी को टमाटर प्याज को एक बार धो लें और इस तरीके से आपको गैस के ऊपर रख कर उसे अच्छे से पका लेनी है पलट पलट कर। देखिए टमाटर बहुत जल्दी पक जाती है, है ना, और यहाँ पे हमारी प्याज भी पक चुकी है और ये काफ़ी गर्म है अभी, तो हम तुरंत इसका छिलका नहीं उतारेंगे। अगर तुरंत छिलका उतारते हैं ना तो उसका छिलका चिपकने लगता है, है ना। तो जब वो ठंडी हो जाए तभी आप उसे निकालें। और यहाँ पे पंद्रह मिनट के बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ठंडी हो चुकी है और बहुत आसानी से इसकी जो छिलके हैं वो निकल आते हैं। ये देखिए कितना आसानी से यहाँ पे छिलका जो है इसका निकल रहा है बैगन का। तो इसी तरीके से आपको भी निकालना है। ये देखिए, है ना, मस्त पकी हुई बैगन की भरते बहुत ही स्वाद स्वाद आती है। तो आप भी एक बार इसी तरीके से ट्राई करिएगा, क्योंकि आपने तो बहुत बार बैगन के भरते अलग-अलग तरीके से बनाए होंगे। कभी इस तरीके से ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। साथ ही देखिए मैंने जो टमाटर डाला था उसका भी जो छिलका है वो बहुत आसानी से यहाँ पर निकल रहा है। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने टमाटर को भी छील लिया। अब हम प्याज को छील के दिखाते हैं। तो आपको क्या करना है, उसके दोनों किनारों को कट कर लेना है प्याज की चाकू की सहायता से, और उसकी जो रूट्स होती है ना वो भी हम इस तरीके से निकाल लेंगे। अभी प्याज भी अंदर से पक गई ना तो बहुत आसानी से ये कट रही है, थोड़ी सी स्लिप हो रही है पर कट ज़रूरी है आसानी से। ये देखिए, है ना, बहुत आसान है इसे बनाना फ्रेंड्स। और ये देखिए पूरे जो प्याज के जो छिलके हैं वो इस तरीके से आसानी से निकल चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो थोड़ा बहुत भी रहता है ना वो भी अच्छे से यहाँ पे साफ़ कर लेंगे और उसे बीच से कट लगाएंगे। और हमें प्याज को बहुत ज़्यादा बारीक वगैरह नहीं काटनी है, है ना। और इसका जो टेस्ट आता है ना फ्रेंड्स, एकदम क्रंची आता है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। प्याज पके हुए भी हैं और क्रंचीनेस आता है बैंगन के भरते में। अब हम क्या करेंगे, जो बैंगन के डंठल होती है ना वो भी हटा लेंगे, क्योंकि वो मैश तो होंगे नहीं, है ना। और उसे हम हटा लेते हैं इस तरीके से। सभी बैंगन के जो डंठल है वो हटा लेंगे। उसके बाद आपको क्या करनी है, बैंगन को कट लगाना है। तो जो बैंगन की रेशे होती है ना ऊपर से नीचे की ओर आती है, तो आपको उसके अपोजिट काटना है। तो इस तरीके से आप काटिएगा। जब भी आप बैंगन भर के भरते बनाए ना तो इससे बहुत आसानी से मैश हो जाती है, तो आपको अपोजिट ही काटनी है। उसके बाद ये देखिए टमाटर को भी हम इस तरीके से बारीक मतलब रफली चॉप कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक तो नहीं कट पाएगी क्योंकि ये बैंगन जो है पकी हुई बैंगन है, तो ये बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होगी क्योंकि ये स्लिप होगी।
तो प्याज को भी देखिए इस तरीके से मैंने रफली चॉप कर लिया। सभी सब्जियां जो हमारे भरते के लिए तैयार हैं। अब हम इसका बनाते हैं भरता। तो आपके पास कोई भी हो, चाहे दल घोटनी हो, है ना, जो दाल मथनी होती है ना, उससे भी आप मथ सकते हैं, या फिर पोटैटो मैशर हो जिससे पाव भाजी बनाते हैं उससे भी। मेरे पास ये वाला है तो मैं इससे मैश कर रही हूँ। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। ये देखिए नमक डाल के हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। बस फ्रेंड्स, आपको इसमें और कोई भी एक्स्ट्रा मसाला वसाला ये वो डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम भरता बना रहे हैं तो जितना कम मसाला यूज़ हो उतना ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। बाकी सब्जी बनाते हैं तो हम उसमें ढेर सारा कूट कूट के मसाले डाल सकते हैं, पर भरते में ज़्यादा से ज़्यादा मसाले को अवॉइड करना चाहिए। मैंने एक तड़का पैन में ले लिया सरसों का तेल, उस पर डाला जीरा और साथ ही हम डाल रहे हैं आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा। ये देखिए अब हम इसे डाल देते हैं अपने baigan ka bharta के ऊपर। देखा ना फ्रेंड्स, मैंने बहुत ज़्यादा इस पर कोई ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं किया। सिंपल सा बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाला ये baigan ka bharta आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। रियली फ्रेंड्स, आपके फैमिली वाले सभी को बहुत पसंद आएगा। मैंने उसके ऊपर डाल दिया हरा धनिया और मेरे पास स्प्रिंग ऑनियन जो हरा प्याज होता है वो भी था, तो मैंने वो भी डाल दिया। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप इसे रोटी, पराठा, पूरी, नान, चावल, दाल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है इसका स्वाद। हाँ फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि रोज़ मैं आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ आती हूँ। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।